मसका टेक लगाओ वांगनवाडी में आपका स्वागत है चलिए हम बेनिफीसरीज में एक गर्वती महिला का पंजी करने जा रहे हैं तो देखिए आप किस तरह हम पंजी करन करते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो का लाइक करें अपने वाटसप ग्रूप में जरूर सेयर कर लें 20.2 का यह नयापडेट है इसमें हमें पंजी करन कैसे करना है तो सबसे पहले हमें Potion trekker ओपन कर लेना है यहां पे आपको ब्रफिसरीज पर जाना है अप यहां पे आपको देखना है कि यहां पे ब्रेग्नेंट अमिन गार्वती महिला का पंजी करना है यहां पे lactating mother को पंजिकृत करना है, यहां पे 0-6 मंत के बच्चे, और यहां छे माह से 3 वर्स के बच्चे, और यहां पे 3-6 वर्स के बच्चे, जैसे कि आपको पता है, यहां पे जब गर्वती पंजिकृत करती हैं, उसके लिए delivery आप नहीं करती है, नाम आटोमेटिक सब इसमें बहुत दिक्कत होती है, फिर हमें रेजिस्टर ढूना पड़ता है नाम उसका, उसके बाद फिर यहां पे lactating mother है, अगर lactating mother में उसकी 6 मंत की हो गया है, बच्चे उसका 6 मंत को हो गया है, अगर आप इसमें नहीं पंजिकृत करते हैं, 6 मंत में तक तो उसका नाम भी हट जाएगा, तो 6 मंत के बच्चे आप इसमें 06 मंत के है, बच्चे के नाम सहीत इसमें पंजिकृत करना है, और इसमें से अगर उसका 6 मां से सत्वे में लगा नहीं, उसका नाम यहां से हट जाएगा, फिर आपको वो भी नहीं दिखेगा, तो आपको इसमें पंजिकृत कर लेना है जैसे ही इसे six month के उपर हो बच्चा और इसमें से जब नाम वो तीन वर्स का उसका पूरा होता है डेट तो वो करें रखेंगे तो इसमें संख्या बढ़ती हो। है यहां से बच्चे को माइग्रेट करना पड़ता है ज्यादा बच्चे हैं तो आप माइगडेट कर दीजिए और जित्ते पंजीुक्रित करती हैं उतने ही रखें तो इसलिए हमें आज हम आप आपको प्रेग्नेंट यानि गर्वती महिला को पंजिग्रित करके दिखाते हैं तो सबसे पहले हमें इस पर क्लिक कर देना है अब नीचे देखेंगे नीचे देखेंगे नीचे देखेंगे नीचे देखेंगे नीचे देखेंगे नीचे देखेंगे नीचे नीचे जाएंगे यहां पर उसकी कटेग्रीस रिलेक्ट करनी है यहां पर नो करना है उसके बाद यहां पर यहां पर फास्ट प्रेग्नेंसी है या दूसरी तीसरी है तो यहां पर तीसरी है तो हमें यहां पर नो कर देना है अगर हुआ हो तो हां करेंगे और नहीं हुआ हो इसके पहले तो आप नो कर सकती है last month period यहाँ पे LMP date आपको sit करना है यहाँ पे calendar पे क्लिक करके LMP date आप डाल सकते हैं चलिए हम आपको देखाते हैं महिला का पहले नाम उजयता देवी इसका नाम यहाँ पे हमें हिंदी में कर देना है यहाँ पे husband का नाम करना है यहाँ महिला का आधार नंबर पंजीकरित करना है यहाँ पे हो गई आधार नंबर इसका अब यहाँ पे date of birth इसका डालना है यहाँ पे हम mobile number डाल देते हैं यहाँ पे mobile number हो गया अब यहाँ से हमें एकरेग्री से select करना है यहां हमने belong to religious minority में no कर दिया है first frequency है no कर दिया है miscarriage no कर दिया है यहां पर हमें LMP date डाल देना है यहां पर date लिक भी सकते हैं calendar से आप open कर सकते हैं अब हमें नीचे आके यहां से submit कर देना है हम submit वाले option पर हमने click कर दिया देखिए यहां पर सक्सेस हो गया benefits count creation and progress go to home अब हमें यहां नीचे यह go to home बाले option पर क्लिक करके वहां फिर पहुंच जाना है benefits फिर क्लिक करना है अब देखिए यहां पर नाम अपडेट हो रहा है यह यहां पर देखिए अभी verify नहीं वान verify यहां पर दिख रहा है तो हम इसे verify करने के लिए महिला के नाम पर हम मैं nah पर हमें touch करना है verify करने लिए संद कुछ time लेगा आभी verify नहीं हो रहा है है कि इस लिए अभी यह कूल नहीं रहाIndुन तो इसे verify करने के लिए हमें साइद अगले दिन हो या कुछ घंटे में हो या कुछ समय बाद हो सकता है verify तो हमें इसके नाम पर touch करेंगे वहाँ पर verify का आप सनागई अधार verify कर लेना है हम verify करेंगे तो उसके नाम को तो हम वीडियो अलग बना के दिखा देंगे आज के लिए बस इतना ही कि एक हमने पंजी कर लिया है देखने के लिए धन्यवाद